नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास vivo T1 Pro है, T1x है, कोई भी फ़ोन है vivo का, तो यहाँ पे आप multiple user की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, यानी कि दो पर्सन है अगर, तो वो दोनों एक मोबाइल को कैसे चला सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इस टाइप से multiple user का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है। एक तो आप होते हो एडमिन, जो कि ऑनर होता है, ठीक है। ये अगर ऑफ रहेगा तो आप इसे ऑन कर लेंगे, तब इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आप ऐड यूज़र पे क्लिक करके ओके कर लेंगे और यहाँ पे यूज़र का कोई भी नया नाम डाल सकते हैं और यहाँ पे फ़ोटो चाहो तो फ़ोटो भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दूँगी। और देख सकते हैं यहाँ पे अगर फ़ोन कॉल वगैरह टर्न ऑन करेंगे तो वो भी use कर सकता है, तो आप ओके कर देंगे, अदरवाइज़ छोड़ देंगे। और डिलीट करना है तो यूज़र को डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे यूज़र चेंज करना है तो आपको जैसे कि कन्नू को देना है फ़ोन, तो कन्नू पे क्लिक करेंगे और यहाँ switch to Kannu setup now इस टाइप से क्लिक कर लेंगे। अब ये वाली स्क्रीन आएगी तो ऐसे करेंगे, तो यहाँ पे set new user, new user के लिए हम सेट करेंगे इसको, use now पे क्लिक करेंगे, टर्म एंड कंडीशन पे चेक मार्क करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको ऑफलाइन सेटअप करेंगे, कंटिन्यू, नेक्स्ट, और यहाँ पे स्क्रीन लॉक स्किप कर दूंगी मैं, बाद में सेट करूँगी। नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, use now. तो आपको वैसे ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आएगा, लेकिन मैं फिर भी बता देती हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, इस पे क्लिक करेंगे तो ये कन्नू पे है और आप यहाँ पे और कोई सेटिंग नहीं कर सकते। और अगर आप चाहो कि इसके मैसेजेस वगैरह देखना तो यहाँ पे आप मैसेज वगैरह और फ़ोन कॉल्स वगैरह नहीं देख सकते उसकी। डायलर तो आपको मिल जाएगा, आप यहाँ पे कोई भी नंबर डाल करके कॉल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, जो कॉन्टैक्ट नंबर इसको मिलेंगे वो उस पर्सन को नहीं मिलेंगे, और मैसेजेस वगैरह तो वो नहीं पढ़ सकता, ठीक है। और आपको ना एक मैं वॉलपेपर चेंज करके तब दिखाती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो कन्नू के लिए मैंने ये वाला वॉलपेपर सेट कर दिया है और दूसरे पर्सन के लिए दूसरा है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये जो लोगो दिख रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे तो यूज़र की सेटिंग खुल जाएगी। अब यहाँ पे आप स्विच कर लेंगे तो यहाँ पे ऑनर वाला ऑप्शन आ जाएगा और इसको स्विच कर सकते हैं। अब ऑनर चाहे तो इस पर्सन को डिलीट कर सकता है, ठीक है, और नया यूज़र जोड़ सकता है, लेकिन यहाँ पे ये जो गेस्ट है ये आपके फ़ोन को मॉडिफाई नहीं कर सकता, वो बस use कर सकता है लेकिन कुछ चेंजेस नहीं कर सकता, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप से आप स्विच कर लेंगे, देख सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे यूज़र की सेटिंग कर लीजिएगा। और डिलीट करना है यूज़र तो आप चले जाएंगे सिस्टम पे, multiple user पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो ये वाला ऑन है ऑप्शन इसको हम डिलीट करेंगे। पहले एडमिन पे स्विच करना होता है, वरना गेस्ट तो इसको डिलीट नहीं कर सकता। अब एडमिन वाला हो गया है, अब हम इस पे जाएंगे तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आएगा तो डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।